दोस्तों, क्रिकेट से जुड़ी खबरें पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेट करना ना भूलें।
भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेले जा रहे तीसरे टेस्ट मैच की पहली पारी में टीम इंडिया के विकेटकीपर बल्लेबाज ऋषभ पंत चोटिल हो गए थे, लेकिन ऑस्ट्रेलिया की दूसरी पारी के दौरान वो मैदान पर नहीं उतरे। उनकी जगह पर रिद्धिमान साहा ने दस्ताने संभाले, लेकिन जब बात बल्लेबाजी की आई तो पंत ने भारत को मुसीबत से निकालते हुए इतिहास रच दिया। पंत ने इस पारी में एक सौ अठारह गेंदों पर बारह चौके और तीन छक्कों की मदद से सत्तानवे रन बनाए। इस पारी के साथ ही पंत अपना नाम इतिहास के पन्नों में दर्ज करा गए। चौथी पारी में टीम इंडिया को चार सौ सात रनों के लक्ष्य का पीछा करना था और भारतीय पारी लड़खड़ा रही थी, लेकिन विकेटकीपर बल्लेबाज ऋषभ पंत ने नंबर पांच पर बैटिंग करते हुए न सिर्फ टीम इंडिया को संभाला बल्कि तेजी से रन भी बटोरे। इस बीच पंत सत्तानवे रन बनाकर आउट हो गए और वो अपने शतक से चूक गए। पंत शतक से जरूर चूक गए हों, लेकिन वो रिकॉर्ड बनाने से नहीं चूके। उन्होंने एक ऐसा रिकॉर्ड बना दिया जो भारत का कोई भी विकेटकीपर बल्लेबाज नहीं बना पाया था। ऋषभ पंत टेस्ट मैच की चौथी पारी में शतक और नब्बे से ज्यादा रन बनाने वाले भारत के पहले विकेटकीपर बल्लेबाज बन गए हैं। उन्होंने इससे पहले चौथी पारी में शतक भी जड़ा है। चलिए आपको बताते हैं चौथी पारी में बतौर विकेटकीपर भारत के लिए सबसे ज्यादा रन बनाने वाले खिलाड़ी कौन कौन से हैं। ऋषभ पंत ने इससे पहले दो हज़ार अठारह में इंग्लैंड के खिलाफ चौथी पारी में एक सौ चौदह रन की पारी खेली थी और अब सिडनी में उन्होंने सत्तानवे रनों की पारी खेली। ऋषभ पंत से पहले एम एस धोनी ने इंग्लैंड में ही दो हज़ार सात में नाबाद छिहत्तर रन बनाए थे और उससे पहले सड़सठ रन बनाए थे पार्थिव पटेल ने, वो भी इंग्लैंड के खिलाफ दो हज़ार सोलह दो हज़ार सत्रह में। पंत ने इस पारी में चेतेश्वर पुजारा के साथ मिलकर एक अच्छी साझेदारी करते हुए टीम इंडिया को मुश्किलों से उबारा। इस पारी में सत्तानवे रन बनाने के साथ ही ऋषभ पंत टेस्ट मैच की चौथी पारी में शतक और नब्बे से ज्यादा रन बनाने वाले दुनिया के दूसरे विकेटकीपर बल्लेबाज बन गए हैं। इस पारी में सत्तानवे रन बनाने के साथ ही ऋषभ पंत टेस्ट मैच की चौथी पारी में शतक और नब्बे से ज्यादा रन बनाने वाले दुनिया के दूसरे विकेटकीपर बल्लेबाज बन गए हैं। पंत से पहले ये काम मुशफिकुर रहीम ने किया था। इस टेस्ट मैच की पहली पारी में बल्लेबाजी करते हुए ऋषभ पंत चोटिल हो गए थे और पंत को उसके बाद स्कैनिंग के लिए अस्पताल ले जाया गया था। पंत की कोहनी में पैट कमिंस की एक गेंद लगी थी। पंत जितना उम्मीद कर रहे थे गेंद उतना बाउंस नहीं हुई और दर्द से कराहते हुए पंत नीचे बैठ गए थे, जिसके बाद फिजियो ने उनकी जांच की। दूसरी पारी में पंत बल्लेबाजी तो करने उतरे, मगर दर्द साफ नजर आ रहा था। वो हाथ पर स्प्रे करते हुए मैदान पर आए, साथ ही टेप भी उनके हाथ पर नजर आई, लेकिन इसके बावजूद भी पंत ने हार नहीं मानी और सत्तानवे रन की पारी खेलकर टीम इंडिया को मुश्किलों से उबारा।